वेलकम टू आँछेनल एसन फूर्ट तो आज मैं आप लोग के लिए बनाने वाली हूँ नेनुआ की सबजी ये हमारे बिहार में इसको निनुआ बोलते हैं कई जगह पे इसको गिलकी भी बोलते हैं धविक बिना मसाले क्या बोल सकते हैं बेसीक की मसाला जाएगा और उसक नहीं जाएगा और गर्मीओं के लिए बहुत अच्छा है लाइट है तो एक कड़ाई मेंने गैस पर रख दिआ उ गरम हो चुका है अब मैं इसमें तीन प्याज काटें बड़े साइस के प्याज काटें लंबा लंबा डालोंगे और इसमें पाच हरी मेच यह से मोटा मोटा कटा हुआ है वह डाल लेंगे अब प्यास को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है अच्छे से प्यास हमारे गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके है अब मैं इसमें निन्वा डाल दूँगी यह एक किलो निन्वा है फुरा डाल दूँगी वैसमें निक्सर लें अब मैं इसमें आदा कटोरी चना ताल दालंगी यह चना डाल को तो एक शे दो ग़ंते के लिए बीगो के रख दें फिर इसको उज़ करें आप इसमें चना डाल के जगा पर काली चना भी ले सकते हैं वह भी डाल सकते हैं अब हम इसमें मसाले आट करेंगे मसाले में हम एसे बेसिक तीन चीजे ही डालनी आए तो एक चमच नमक डालेंगे गाईज मसाले डालते तो एम आप यह धियान रखें कि नेनुआ गलता है तो गल के फिर थोड़ा सा होगा तो अगर आप मसाले ज्यादा डाल देंगे अब उसे थोड़ा सा दाएगा तो मतलब नमक भी ज्यादा हो दाएगा डबल और अब मैं इसमें आदा चमच फल्डी पाउडर डालूंगी और आदा चमच लाल मेच पाउडर बस हो गया बस तीन चीज़े ही डालनी है मैं इंसाब को अच्छे से मिक्सकर लेंगे अंगा अ है आवा है कि है यहीं होता है बहुत शुक्ति ज्यादा मर्म है कि लिए टीक है अच्वर तो ज्यादा इसमें मेहनद वी न इसली बन जाता है अब इसमें वाटर हो गार्टा की दलता है इसमें पाणी छोड़ेगा 15-20 मिनिट तक पकाना है तो गाइज अब सब्जी देख लेते हैं एक बार चेक कर लेते हैं सब्जी हमाई रेडी हो चुकी है अब मैं सर्फ करके आपको दिखा तो देखें गाइज मैंने सब्जी को एक बाउल में सर्फ कर दिया है आप एक बार ट्राइ करके देखेएगा बहुत ही अच्छी बनती है और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताईएगा अच्छी लगी हो तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई गाईज